हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो गोईलन करियर आज हम बात करेंगे एक बहुत थे इंपॉर्टेंट चीज की क्योंकि ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनका आरारबी प्यो में भी किसी रीजन की वज़े से सेलेक्शन नहीं हुआ है और आरारबी क्लर्क में भी किसी भी री अब आपको ये लगने लगा है कि नहीं यार बैंक ये नोगरी आपके लिए नहीं बनी हुए क्या आपको ये लगने लगा है कि आप ये एक्जाम क्रैक नहीं कर पाएंगे फर्स्ट अटेम्ट था तो कोई बात नी, फर्स्ट अटेम्ट में तो दो, चार्ट, छे, दस, पीज दिन बात आदमी जो कैंडिडेट होता है, वो थोड़ा समझ जाता है कि चलो यार फर्स अटेम्ट था, नेक्स टाइम्ट और अच्छे से ट्राई करेंगे, बट वो लोग के बारे मैं डिसकस करेंगे, कि कैसे क्या किया जाए, आकर क्या इंप्रोमेंट लाए जाए, देखिए, मैं डिफिनिटली कह रहा हूँ कि, आप अगर वीडियो देखेंगे, पूरा बात मानेंगे, तो ऐसा नहीं है, सेलेक्शन नहीं होगा, मैं इस बात की गारेंटी बिल किया जाए, और बाकी चीज़े, देखिए, एक चीज़ तो आपको पता ही है कि, डे सारे स्टेडी मटेरियल जो है, वो हमारी वेबसाइट पर अबलेबल है, देखिए, वेबसाइट पर आप विजिट नहीं करते हैं, देखिए, एक रीजन आपकी सेलेक्शन नहीं का ये जाएट जितना हमने प्रोवाइट किया मटेरियल, आप खुद से पूछीगा क्या आपने सारे के सारा सॉल्व कर लिया था, क्या सिर्फ सारा का सारा डाउनलोड करके रख लिया था, या आपमें डाउनलोड भी नहीं कि आ विजिट करना भी ठीक नहीं समझा, देखिए, आप लोग एक्जैन दे रहे थे, क्लर्क दे रहे थे, ठीक है, हिंदी को लेकर आप लोग बहुत ज़्यदा वो रहते हैं, कि नहीं सर हिंदी, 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 मैं फिर से कह रहा हूँ, सेलेक्शन का गवर्मेंट जॉब चाहिए न तो या थोड़ा सा फोकस करो इंग्लि इंग्लिश जो है, आपको मतलब उनको आती नहीं है, इंग्लिश सर बहुत डिफकल्ट है, आप युगता है कि आपको मैट्स आती थी पहले से, कि आपको रिजिनिंग पहले से आती थी, कि आपको कुछ भी सीख के तो आय नहीं थे, कि आपको जब जन हुआ तब से आपको इवन मैंने तो 10th के बाद ही English नहीं पड़ी है, 11-12 में भी इवन English नहीं पड़ी है, गम्पुर्टर पड़ा है, ठीक है, तो दिक्कत हम लोग के साथ आती है, लेकिन प्रॉब्लम यह होता है, हम लोग ध्यान नहीं देते हैं, हम लोग महिनत नहीं करना चाहते हैं, क्यों? क् इंग्लिस को सीखना है, तो महिनत करनी पड़ेगी, उससे बचना चाहते हैं, इस वज़े से जो है, एक और रीजन है, मेज़री सेलेक्शन नहीं होने गा, क्यों? क्योंकि आप अपने आपको सीनित कर लेते हैं, RRB के एक्जैम तक, बाकी एक्जैम क्लियर करने के लिए आ आपको इंग्लिश आना बहुत अच्छे से जरूरी है, तो मेरा पहला सुझेशन ये रहेगा, कि डेली आप आएं वेबसाइट पर, डेली सुबह उठते ही, मैं कोर्स करता हूँ, आठ बिले तक जरूर अपलोड हो जाए, और मैं जानता हूँ, सब लोग लेट नाइट आ दाउनलोड करिए, साथ में अपना कॉफी एंजॉय करिए, और निउस्वेपर पढ़िए, ये एक आदत बना लिजे, इसको आदत बनने में बहुत टाइम नहीं लगेगा, ये आदत बनने में आपको लगेगा हाडली 15 से 20 दिन, उसके बाद जब आप सुबह उठेंगे, आपको चाय मिलेगी, आपकी आदत पढ़ चुकी होगी, आपको खुद लगेगा कि कुछ-कुछ मिसिंग है यार, चाहाँ निउस्वेपर आज नहीं है, चाहाँ निउस्वेपर पढ़ लेते हैं, ठीकि आपकी आदत बन जाएगी, और आप विस्वास करिए, आप अगर निउस्वेपर डिली पढ़ने लगेंगे ना, तो दो महिनों में आपको खुद की इंग्लिश में बहुत इंप्रॉव्मेंट दिखेगा, एट लिस्ट सब चीज़े आप से होने लगेंगे, यह आप चीज़े समझने लगेंगे खुद बर खुद, यह आप जब पढ़ें आप से, ठीक है, और दूसरा काम यह आप इस्टरी मटरियल पढ़ना स्टार्ट करिए, ठीक है, अगर आपने नहीं पढ़ा था, अब हम लोग बात कर लेते हैं, बेसिकली आपके रिजल्ट की, अब आप कैसा फील कर रहे हैं, देखिए, रिजल्ट तो आपका आर्या, यह आपकी life का last exam नहीं था, क्या यह आपकी life का last exam था, नहीं था ना, कुछ लोगों का यह last attempt जरूर था, वो overage हो गए, ठीक है, वो अब बैंक के लिए ओरेज हो गए तो उनके में बोला चाहूंगा यार अब आप ओरेज हो गए हो तो डेफिनिटली आप बहुत ही बुरा फिल कर रहे होगे कि आपका सेलेक्शन नहीं हुआ कोई बात नहीं आप और स्टेट लेवल एक्जाम्स देखो एससे एक्जाम्स देखो ज की प्रिपरेशन का एक ही फॉर्मूला है आपको डेली पढ़ना होगा मतलब रेगुलर रेगुलर कोई चीज नहीं करेंगे ना फिर सेलेक्शन डिफकल्ट हो जाता है फिर वो इतना इसी नहीं रह जाता है ठीक है अगर आपका फर्स्ट अटेम्ट था यह तो मैं करना चा कैसी चली जाती है और आपका टॉफ से कितना पीछे हैं आपको किनगी चीजों में महिनत करनी है एक्जाम टाइम में इंवर्मेंट कैसा होता है पेपर कैसा होता है पेपर देने के तरीका क्या होता है यह सब चीज आपको experience मिल गया यह exam देने से तो आपके लिए ये कुछ पुछ भी नहीं हुआ है फिलाल इस एक्जाम से ठीक है तो आप लोगों के लिए दुखी होने की कोई बात ही नहीं है आपके लिए अभी देखें क्या है IBPS क्लर्क के फॉर्म आ गया है वो उसकी तयारी आपको दिए इन दो के तो आप प्रप्रेशन करी सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं बहुत अच्छे से कर सकते हैं फिल्प्रेशन ठीक है अब बात करते हैं जिनका ये 2nd, 3rd, 4th attempt था देखो यार 2nd, 3rd, 4th attempt था और आपका अगर 1 marks, 0.5 marks, 2 marks ऐसे रह जा रहा है तब तो ये बात है कि आप exam time बे definitely किसी ने किसी question में फंस आ रहे हैं आपकी speed कम है इसका मतलब यह है आपकी concept सही है ठीक है आपको question करना सारा आता है या तो आपकी accuracy में दिक्कत है ठीक है या आपकी accuracy में दिक्कत है या फिर आप मतलब आपकी practice कम है आपकी speed सही नहीं है तो आपको जो focus करना है वो accuracy पर करना है and speed में करना है जब तक accuracy and speed दोनों का combination आपके पास नहीं होगा तब तक बहुत difficult है किसी भी bank exam को clear कर पाना तो क्या हो गया आपने गलतियां की है इसलिए selection नहीं हुआ है क्या आप 100% क्या है आप ही खुद से बोल सकते है कि आपने अतना 100% दिया है क्या आप खुद से बोल सकते है आपने daily new super पढ़ा है क्या आप खुद से बोल सकते है आपने सारे booster solve किया है क्या आप खुद से बोल सकते है वेब साइट को जितना श्री material है आपने सारा पढ़ा है, सारा डाउनलोड किया है, खुझ से बोच सकते हैं, आप आपने 6-7 गंटे डेली पढ़ाई को दिया है, और आपने जादा मस्ती नहीं मारी है विछले तीन महिनों में, अगर यह सब आपने किया था, आपने बहुत ही अच्छे से पढ़ा था, फिर भी आपका प्रिलेंस नहीं क्लियर हुआ, तो मैं कहूंगा, हाँ थोड़ा सा लग भी होता है, 1-2%, ठीक है, लेकिन चांस बहुत का मैं, कुछ न कुछ lacking रही होगी आपके अंदर, तो मैं कहूंगा कि कोई बात नहीं, आपके पास अगर एक attempt भी और बचा हुआ है next year का, या अभी next year की सोचने की बात ही नहीं है, next year आप लोग क्यों सोचते हो, आप में से कितने लोग का target ये है, कि RRB PO हमें बनना है, और कितने लोग का target ये है, कि भाई हमें government job चाहिए, बताइए, मुझे तो ये लगता है कि आप में से 99% लोगों का target जो होगा, वो होगा यार एक धंकी government job मिल जाए, ताकि सुकून से life जो है, वो भी दे, कोई दिक्कत ना है, ठीक है, यही होगा ना, तो अब आप ये बताइए, फिर आप RRBPO पर इतना focus क्यों करते हो, भाई जब आपका target ही है, कि कोई ना कोई government job मिल जाए, तो अब ही आपके बास क्या है, IVPS clerk है, IVPS PO है, उसके बाद कुछ insurance के exam आएंगे, वो है, March, April में ही आपका SBI आजाता है, वो है, ठीक है, तो बहुत से प्लस कुछ SSC के exams हैं, आप सब की, एक तो कोई भी paper छोड़िये मत, कोई भी मतलब form निकलती है, vacancy निकलती है, भाई डालिए और उसकी अच्छे से preparation करिए, पहला मेरा suggestion आपको ये भी रहेगा, ठीक है, vacancies को ले करके, दूसरी बात ये है, कि अब आपका selection नहीं हुआ है, तो प्रीज पढ़ाई मत छोड़िये, पढ़ाई करते रहिए, ठीक है, पढ़ाई आप regular अभी से करेंगे, तभी आपका selection होगा, क्यों देखिए, आपने last year भी ये गलती की होगी, आपके जब results आ गए ना, और results आने के बाद आपका selection नहीं हुआ, तो फिर आपने सुचा या, मेरा तो selection हुआ नहीं है, अब मैं नहीं पढ़ाऊंगा, आप बताईए किया कि नहीं किया, अगर आप ये करते, कि पिछले साल result आने के बाद भी, वैसे ही पढ़ाई जारी दखते, जैसे आप exam देने के पहले कर रहे थे, तो एक साल में क्या इतनी preparation नहीं हो जाती, कि आप बहुत बढ़ी हमाक्स ले आते, definitely हो जाती, तो पढ़ाई मत छोड़िये, study material किसी भी चीज़ के लिए दिया जा रहा है, आज ही website पर सॉल्व करते रहिए, अगर आप serious हैं अपनी job को ले करके, अगर आप नहीं सिर्फ ऐसे ही है कि अरे हो गया, तो ठीक नहीं हो तो नहीं ठीक, फिर अलग बात है, यह कि जब तर seriousness नहीं आएगी, selection नहीं होगा, कुछ चीज़ें देखो, यह सब सोचने की चीज़ें हैं, ठीक है, डेवलर पढ़ाई करते रहिए, और भागी सारी हैं कि यह exam से ना, इन सब के लिए newspaper बहुत ज़रूरी है, तो वो पढ़ते रहिए, तीसरा, other aspirants के साथ जो है, discussion करिए, discussion बहुत ज़रूरी होता है, आप उसके question करो, वो आपके question करें, थोड़ी बात करो, अरे तुम्हारा भी नहीं हुआ, मेरा भी नहीं हुआ, थोड़ा mood भी हलका रहता है, और discussion करने से यह होता है, कि आपको चीज़े अच्छे से पता चल जाती है, आप वो जोईन कर लीजिए, या आपके आसपास लोगों हैं, साथ में किसी के preparation कर रहे हैं, तो आपसमें 3-5 local group बना लीजिए, और उसमें discussion जरूर करिए, ठीक है, current affairs पढ़ना मद छोड़ा करिए, exam टाइम पे ज़्यादा मेहिनत करिए, लेकिन current affairs पे आप थोड़ा थोड़ा डेली पढ़ते रहे हैं, आदे गटे 15-20 मेंट पे डेली दे दिये, तो उतना more रहे होगा, कि हाँ चलो ठीक है हो गया है, थोड़ा current affairs उससे ये होगा, कि कुछ ना कुछ current affairs आपका prepare होता रहेगा, और कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी, exam टाइम पर आपके उपर pressure नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि हर दो-दो दिन थी मैंने पे exam तो होते ही रहते हैं, तो current affairs पर मेंट चलता रहे, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है, तीसरा low feel मत करें, दो बार नहीं हुआ, तीन बार नहीं हुआ, चार बार नहीं हुआ, कोई बात नहीं है, ठीक है, आप ऐसे-इसे candidates भी हैं, जिनका fourth attempt में हुआ है, fifth attempt में हुआ है, इवे मैं बताता हूँ, मेरे एक जानने वाले हैं, इसमें पहली भी यह बार शेयर किये, वो currently IRS है, ठीक है, civil services में उन्हें उन्हें क्राक किया है, इंडियन revenue services में, ठीक है, और उन्होंने अपने last attempt में क्राक किया है, सारे attendee यह थैं, इसमें उन्होंने उन्हें क्राक किया है, बहुत दो first पर कर लेते हैं, ठीक है, तो निराश उन्हें वाली बात नहीं है, यार, तीन साल चले के चले यह कोई बात नहीं, government job अगर आपको 27 साल की age में मिल जा रही है न, तो बूरा नहीं है, ठीक ठाक salary होगी, अब तो bank PEO की salary भी यार बढ़ियां होगी है, 11 settlement लग जाएगा, 48-50,000 रुपए starting salary होगी, और क्या चाहिए आपको, तो कोई भी दिक्कतवारी बात नहीं है, बात सिर्फ इतनी है, कि अपनी कम्यों को देखना है, और उन पर मेहनत करनी है, मेहनत करने के बाद, उनका rectification करना है, मेहनत करने के बाद, जब mock test देंगे, तो खुद उनमें आपको result दिख जाएगा, खुद confident आप feel करेंगे, एंड कुछ लोग होगे न, जो आपको low feel करा हैं, कुछ लोग है रहे, बहुत tough होता है, बैंक हो नहीं हो पाएगा, भया आप चार बार तुम दे चुके, आप तो तुमसे बिल्कुल नहीं हो पाएगा, तो ऐसे लोग सिफ जूट बोल रहे हैं, कुछ नहीं आता है, उनको अकल नहीं है, मैं कह रहा हूँ, चार बार दे चुके हैं, आपका सेलेक्शन नहीं होआ है, इसका मतलब बिल्कुल नहीं है, कि नेक्स टाइम आप नहीं देंगे, नेक्स टाइम आप एग्जाम देंगे, तो आपका सेलेक्शन नहीं होगा, मैं कहाँ नेक्स टाइम आप देंगे, बिल्कुल भी low feel मत करिए इन सब चीजों को ध्यान दिजे दोस्तों सेलेक्शन जरूर होगा बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि सेलेक्शन नहीं होगा क्यों नहीं होगा हमारे आप जैसे लोगों का ही सेलेक्शन हुआ है तो आपका भी होना चाहिए नहीं होगे एक आपको अच्छा लगा होगा वीडिजो किसी पर रिजयन से अच्छा लगा है तो लाइक करिए गा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो को वेबसाइट को अपने फ्रेंट का शेयर करिएगा एड़ एक अच्छी आज़त आसर डालीजिए आस से ही